So good day to all guys. और इस Ethical Hacking के चैनल पर मैं आपको बहुत सारे ऐसे ट्यूटोरियल ऑलरेडी दे चुका हूँ कि कैसे साइबर सिक्योरिटी Ethical Hacking की चीज़ों को करना होता है एंड बहुत सारे इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आप लोगों को मिल चुकी है। सो, आगे मैंने आप लोगों को बताया था कि मैं एक नई सीरीज़ ला रहा हूँ या नए कुछ साइबर सिक्योरिटी Ethical Hacking पर कुछ सीरीज़ स्टार्ट कर रहा हूँ। सो, उस सीरीज़ को बनाने से पहले मुझे कुछ बेसिक फंडामेंटल आप लोगों के लिए क्लियर कराने हैं। सो, यहाँ पर मैं बात करूँगा आज kali linux के live Persistence के बारे में। गाइस इस वीडियो में आपको इन्फॉर्मेशन जो मिलेगी वो ये मिलेगी कि अगर आप linux का यानी कि kali linux का बूटेबल बनाते हो आप किसी भी पेन ड्राइव में और आप उसको लाइव किसी कंप्यूटर पे चलाते हो और जैसे ही आप अपनी पेन ड्राइव को रिमूव करते हो तो वहाँ से वो डेटा डिलीट हो जाता है, आपकी पेन ड्राइव में वो सेव नहीं होता। बट क्या ऐसा हो सकता है कि वो डेटा परमानेंटली सेव हो जाए आपकी पेन ड्राइव में, आपके कंप्यूटर के किसी भी, मतलब एक कंप्यूटर नहीं, दो कंप्यूटर नहीं, तीन कंप्यूटर, जितने कंप्यूटर पे चाहो आप उस लाइव ओएस को बूट करो और जब भी आप उसमें आ, कोई भी डेटा डायरेक्टरी या कोई भी तरीके का काम करो, प्रोजेक्ट बनाओ, सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करो, वो आपके पेन ड्राइव में सेव रहे ताकि आप दूसरे कंप्यूटर पे या कहीं पे भी मूव करें तो उसको यूज़ कर पाएँ। सो बहुत ही आसानी से आप इसको कर सकते हो। स्टेप बाय स्टेप मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ और बहुत ही इन्फॉर्मेशनल ये वीडियो है आप, आप लोगों के लिए। गाइज एक बात मैं बता दूं आप लोगों को, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें क्योंकि बहुत सारे update आप, लो, आप लोगों को मिलने वाले हैं एंड SHARE कर दें। गाइज एक रिक्वेस्ट और है, Instagram का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जाकर ज्वाइन करें, सपोर्ट करें एंड SHARE करें। बात होती है kali linux के live Persistence के बारे में, तो सबसे पहले यहाँ पे आपको ये रूफस सॉफ्टवेयर चाहिए होगा जो आप रूफस डाउनलोड करके गूगल पे डालेंगे और यहाँ से जाकर आप डाउनलोड कर लेंगे, इजीली डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद आपको kali linux का चाहिए इमेज फाइल, तो kali linux आप यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे, आप लाइव ले लो, ये वाला इजीली मैनेज और इंस्टॉल हो जाएगा। इंस्टॉलर लेंगे तो इंटरनेट कनेक्टिविटी वगैरह चाहिए होगी, तो यहाँ पर मैं ले लेता हूँ live boot वाला ऑप्शन, दोनों मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है। उसके बाद मैं यहाँ पे रूफस सॉफ्टवेयर को ओपन कर दूंगा और यहाँ पे आईएसओ फाइल जो भी होगी मैं उसको सेलेक्ट कर लूँगा। तो मेरे कंप्यूटर पे आईएसओ फाइल ये रखा हुआ है, मैंने इसको ओपन किया। ओपन करने के बाद अब मुझे करना क्या है, पेन ड्राइव सोलह जी बी की मैंने ऑलरेडी लगा रखा है और आपको यहाँ पे live Persistence को ये ऑन कर लेना है। सो इलेवन जी बी का, जैसे मैंने सोलह जी बी का पार्टीशन या पेन ड्राइव यहाँ पे यूज़ किया हुआ है तो उसमें से ग्यारह जी बी ये अपने लिए रिजर्व कर लेगा। बाकी उसी ग्यारह जी बी में ये जो भी चेंजेज आप करोगे, जो भी सॉफ्टवेयर डाउनलोड करोगे, वो सब उसमें डाउनलोड करके इंस्टॉल करेगा और मैनेज करेगा। तो ये बस ऑप्शन आपने इनेबल करना है, बाकी कुछ नहीं करना। आपको स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। स्टार्ट पे जैसे आप क्लिक करोगे यस या नो पूछेगा, आपको ओके कर देना है। पेन ड्राइव फॉर्मेट होगी ऑटोमेटिक और यहाँ पर आपका पेन ड्राइव बूटेबल बनकर रेडी हो जाएगा। रेडी हो जाने के बाद यहाँ पे देखो कुछ इस तरीके से आपका पूरा पेन ड्राइव रेडी हो जाएगा। आप इसको किसी भी कंप्यूटर पे बूट करेंगे, आपका कंप्यूटर बूट होगा और उसके अंदर जो भी चेंजेस करेंगे वो परमानेंटली सेव भी होगा। गाइस इतना करने के बाद आप देखेंगे अगर कोई भी डाउट होता है तो बिल्कुल कमेंट करके बताएंगे एंड Instagram पर डायरेक्ट मैसेज करके आप बात कर सकते हैं। सो गाइस अभी के अभी ज्वाइन कर लीजिए Instagram पे और अपने जो भी प्रॉब्लम्स हैं उसको भी शेयर कर सकते हैं एंड वीडियो के नीचे कॉमेंट करिए जिससे रिलेटेड मैं अगली वीडियो में आपके प्रॉब्लम्स को सॉल्यूशन दे सकूँ। सो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.